Hello friends, welcome to long term shares. आप सभी का हमारे चैनल में स्वागत है। और अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो देखिए यहाँ पे लाल बटन है सब्सक्राइब का, या दबा दीजिए। हम अच्छे अच्छे वीडियोस आपको अलग अलग स्टॉक्स के अलग अलग सेक्टर्स के बताते रहते हैं और हम आपको जागरूक करते रहते हैं कि कौन सी अच्छी कंपनी जिनमें आप स्टॉक करके अच्छा रिटर्न कमा सकते हैं <clears throat> sorry, और कौन सी बुरी कंपनी है जिनसे आप दूर रहें, जो आपका पैसा मतलब डूब सकता है। देखिए, पैसे कमाने का अगर आप धीरे धीरे चाहें तो देखिए फिक्स्ड डिपॉजिट भी बुरा नहीं है, फिक्स्ड डिपॉजिट भी बुरा नहीं है क्योंकि वो भी सात आठ परसेंट मैक्सिमम एनुअल दे ही देता है और कंपाउंडिंग ग्रोथ जब उसके आठ दस सालों में तो कई गुना हो जाता है। तो अगर आप स्टॉक्स में लगाना चाहते हैं तो हमेशा अच्छी कंपनियों को ही चुनें, क्योंकि उसमें क्या होता है कि अगर आपने बुरे स्टॉक्स को चुन चुन लिया, दस साल हो जाए चाहे पंद्रह साल हो जाए, आपका पैसा बढ़ने वाला नहीं, नेगेटिव में ही दिखेगा। तो इसलिए सारे वीडियोस पूरे देखें और देखें कौन जिस वीडियो में आप बुलिश रहें और जिसमें आपको अच्छा पोटेंशियल नज़र आवे उसमें आप पैसे को आप इन्वेस्ट कर सकते हैं अपनी मेहनत की कमाई का। तो चलिए हम आज बात करेंगे जिस स्टॉक की, आ, वो है एनर्जी sector सी, green energy, clean energy. और गवर्नमेंट की तरफ से भी ऐसी कंपनियों को बढ़ावा मिलता है कि आने वाले समय में जो है पॉल्यूशन की वजह से और कोयले की जो एनर्जी है उसको थोड़ा सा खपत कम करने की वजह से जो है इस पे ध्यान दिया जा रहा है। तो टरबाइंस वगैरह की ये कंपनी है जो जिससे एनर्जी पैदा करती है। तो बात करते हैं, इस कंपनी का नाम है Suzlon energy लिमिटेड। और देखिए आज मार्च 22 मतलब कल था, आज तो शनिवार है, आज मार्केट बंद है। कल फ्राइडे को ये 22 मार्च 2019 को छः रुपये अड़सठ पैसे पे ट्रेड किया, लास्ट क्लोजिंग थी इसकी। और 52 वीक लो बनाया था दो रुपये पचहत्तर पैसे का, हाई था बारह रुपये चालीस पैसे का। अब देखिए यहाँ पे हमने पाँच सालों के चार्ट पे यहाँ पे हमने लगा रखा है। तो पाँच साल पहले इसमें जो है छत्तीस रुपये अस्सी पैसे पे ट्रेड किया था अक्टूबर 2014 में, और उससे नीचे आता गया, नीचे आता गया, और जो इसने लो बनाया था दो रुपये सत्तर पैसे का, और आज का इसका भाव छः रुपये के आसपास है। तो जिन्होंने छत्तीस रुपये पे लिया होगा और आज जो दो रुपये जो छः रुपये पे चल रहा है तो कितना उनको नुकसान हुआ होगा, क्योंकि रिटर्न तो मिला ही नहीं उनको। और देखिए सेंटीमीटर पे लोग यहाँ पे कह रहे हैं सतहत्तर परसेंट लोग की buy it buy it, seventy seven percent लोग कह रहे हैं खरीद लीजिए, आठ परसेंट कह रहे हैं बेच दीजिए, और पंद्रह परसेंट कह रहे हैं होल्ड it. Market cap है इसका तीन हज़ार पाँच सौ तिरपन करोड़ का, ईपीएस हम देख लेंगे, पी भी हम देख लेंगे, और बुक वैल्यू है इसका नेगेटिव में तेरह दशमलव ज़ीरो आठ परसेंट, इंडस्ट्री पी है अठारह की और डिलीवरेबल है सोलह परसेंट के आसपास।
और ये देखिए हम यहाँ पे फाइनेंशियल पे आ गए हैं, यहाँ पे हम बैलेंस शीट पे अभी देख रहे हैं कि टोटल डेट जो है इन पे, जो इन पे कर्जा है सात हज़ार एक सौ उनतीस करोड़ का है। मतलब इनकी तीन हज़ार पाँच सौ समथिंग की कैपिटल है पूरी कंपनी की, जो वैल्यू है, जो औकात है, उससे डबल तो इन्होंने कर्जा ले रखा है। यहाँ पे हमें, हम एक क्या कहते हैं कमी देखते हैं, बहुत बड़ी कमी है कि कर्जा जिस कंपनियों पे होता है उसका इंटरेस्ट ही भरते भरते वो प्रॉफिट नहीं कमा पाती हैं और इस वजह से उनके जो इन्वेस्टर्स हैं उनके पैसे भी जो है उनको प्रॉफिट जैसे डिविडेंड या बोनस या फिर जो प्रीमियम होता है वो नहीं बढ़ पाता, जिससे उनको रिटर्न नहीं मिल पाता। तो एक कमी हम, एक कमी हमने मेजर देखी यहाँ पे। आगे चलते हैं हम और भी कुछ देखते हैं कंपनी के बारे में। और देखिए फाइनेंशियल ट्रेंड इसका नेगेटिव है, तो नो डाउट जो फाइनेंशियल है इसका और स्कोर है सत्रह। और अब रिटर्न पे हम चलते हैं। अब देखिए रिटर्न दस सालों में इसने बयासी परसेंट नेगेटिव का दिया, जिन्होंने मतलब एक लाख लगाए होंगे तो उसको तो सिर्फ अठारह हज़ार ही बचे बेचारे के। पाँच साल में नेगेटिव तैंतीस परसेंट के आसपास, चार साल में पचहत्तर परसेंट का नेगेटिव, जिन्होंने तीन साल पहले लगाए उसका एक लाख रुपया पचास हज़ार बच गया है। दो साल में तिरसठ परसेंट का नेगेटिव है, एक साल में चालीस परसेंट का नेगेटिव रिटर्न। हाँ, ईयर टिल डेट जनवरी से जो है चौदह परसेंट की अपसाइड है, तो यहाँ से काफ़ी अच्छा इसने बाउंस बैक मारा है। चौबीस परसेंट इसने अच्छा रिटर्न दिया। जिन्होंने जनवरी में पैसे लगाए होंगे उनकी तो पाँचों उंगलियाँ घी में है, लेकिन घी जब तक पिघले ना तब तक वो उंगलियाँ मोड़ के निकाल भी लें, अदरवाइज़ जिस हिसाब के रिटर्न पहले के कहीं ऐसा ना हो जाए। छः महीने में जिन्होंने पैसे लगाए हुए हैं सिक्स मंथ में उसका ज़ीरो पॉइंट सेवन फोर परसेंट, तीन महीने में इक्कीस परसेंट की अपसाइड है, वन मंथ में सोलह परसेंट का, ये भी ज़बरदस्त है। वन वीक में नेगेटिव में है एक परसेंट और वन डे में तीन परसेंट के करीब नेगेटिव है। अब हम कर्जा तो देख ही चुके, आइए थोड़ा सा जो पॉजिटिव दिख रहा है तो इनके रिजल्ट्स भी देखिए उस हिसाब से आए हैं। <clears throat> नेट सेल्स में आठ दशमलव सात तीन परसेंट के नेगेटिव है और ऑपरेटिंग प्रॉफिट में भी 225 परसेंट की यहाँ पे अपसाइड ग्रीन दिखा रहा है, तो यहाँ पे थोड़ा सा इन्होंने प्रॉफिट जो दो सितंबर अठारह में नेगेटिव में था वो पॉजिटिव में आ गए हैं। और ऑपरेटिंग कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट इन्होंने तिरानवे परसेंट का ज़बरदस्त है और ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन में भी इनको 45 परसेंट की ग्रीन साइड अपसाइड मिली। इस वजह से थोड़ा सा एक साल से ईयर टिल डेट से इनको अच्छा रिटर्न दिखा रहा है। और शेयर होल्डिंग परसेंट देखते हैं कि प्रमोटर्स के पास सिर्फ उन्नीस दशमलव आठ दो परसेंट यानी बीस परसेंट के करीब ही इनके पास होल्डिंग है और उसमें से छिहत्तर दशमलव सात दो परसेंट मतलब करीब छिहत्तर परसेंट सतहत्तर परसेंट तो गिरवी रख दिए हैं। दूसरी बहुत बड़ी कमी यहाँ पे हमें देखने को मिल गई है। और देखिए म्यूचुअल फंड्स की चौदह स्कीम्स में पैसे लगा रखे हैं और एफ I Is भी सत्तर लोगों ने पैसे लगा रखे हैं। <clears throat> और इन्होंने एफ I Is और म्यूचुअल फंड्स की स्कीम धीरे धीरे अपना जो पैसे लगाए उन्होंने कम किया है कुछ परसेंटेज, यहाँ पे होल्डिंग इन्होंने अपनी कम की है। और इंडिविजुअल इन्वेस्टर्स होल्डिंग है forty one point seven one percent, मतलब इंडिविजुअल ने जम के खरीदारी की है। और देखिए यहाँ पे भी 1.99% की नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स ने भी और बढ़ाई है अपनी होल्डिंग्स। अब देखिए डिविडेंड ये 17 जुलाई 2008 को इसने पे करना बंद कर दिया था, मतलब तभी इस कंपनी का जो लाभ प्रॉफिट जो है कम हो गया था। तो जब कंपनी डिविडेंड दे रही हो और अचानक से बंद कर दे तब हमें देखना चाहिए कुछ तो गड़बड़ है। और हमने मार्केट कैप यहाँ पे देख ही लिया था, तो इससे डबल कर्जा है इन पे। और एनर्जी sector में अपनी इंडस्ट्री में सेकंड पोजीशन रखती है। और इसका ईपीएस हम देख लेते हैं। ईपीएस देखिए, ईपीएस 2018 मार्च का यहाँ पे ज़ीरो दिखा रहा है, तो अर्निंग पर share इनके पास कुछ है ही नहीं। अब वेबसाइट पे a leader in wind energy space since 1995 Suzlon offers a six three sixty degree solutions packages to its customers that covers the entire spectrum of wind energy projects with over 11,800 wind turbines installed across 6 continents and 15 world class. तो इनके बारे में अगर हम पढ़ेंगे तो बहुत सारा वेबसाइट पे इन्होंने दिया हुआ है। और नो डाउट कंपनी का जो विस्तार है काफ़ी अच्छा है, लेकिन इतना कर्जा है, इतना विस्तार कर दिया है कर्जा लेके, और अभी इनको बहुत ज़बरदस्त कुछ प्रॉफिट नहीं हुआ है। And profit operating profit margin में थोड़ी सी अभी हमने जो लास्ट क्वार्टर के देखे वहाँ पे थोड़ा सा पॉजिटिव साइन थे, इसलिए उनको रिटर्न भी अच्छे मिले। लेकिन आगे आने वाले समय में देखिए क्या होता है कि लोग आकर्षित कैसे होते हैं। लोग आकर्षित इसलिए हो रहे हैं कि वो देखते हैं कि भाई इस share की आने वाले समय में जो ये Suzlon Energy है, जो एनर्जी sector है, नो डाउट चलने वाला है, घर घर में बिजली की ज़रूरत है, हर चीज़ आजकल पावर से ही रिलेटेड है, और गवर्नमेंट भी इसी चीज़ को बढ़ावा दे रही है पावर sector को, वो भी clean energy Green energy को। लेकिन जब तक इस कंपनी की हालत नहीं सुधरेगी, जब तक इनका कर्जा कम नहीं होगा, जब तक ये प्रॉफिट में आएंगे नहीं, तब तक इनमें पैसा लगाना मुझे लगता है कि मुझे फ्री में भी दी कोई ऐसा शेयर्स तो मैं ना लूँ, क्योंकि छः रुपये अड़सठ पैसे ये कंपनी की वैल्यू के हिसाब से बहुत महंगा है। मुझे एक बार चार सौ रुपये, पाँच सौ रुपये, हज़ार रुपये का स्टॉक सस्ता लगेगा अगर कंपनी की वैल्यू अच्छी है, कंपनी अच्छा काम करती है, अच्छा प्रॉफिट देती है, अच्छा बैलेंस शीट है उसका, अच्छा कमाती है, अच्छा अर्निंग पर share है। लेकिन यहाँ तो कुछ है ही नहीं, यहाँ तो कुछ है ही नहीं। और जिन्होंने पैसे, जिनको बारह रुपये पे जिन्होंने पैसे लगा रखे होंगे, आज उनका तो आधा हो गया है। जिन्होंने पाँच साल पहले लगाए होंगे तो उनकी तो क्या हालत होगी। तो कहने का तात्पर्य यह है कि देखिए शॉर्ट टर्म की वजह से अगर हमने आज ख़रीदा और चलो दो चार रुपये बढ़ गया फिर बेच लिया, तो ऐसे तो मैं अनुमोदन नहीं करता, मैं किसी को सलाह मशवरा नहीं देता, क्योंकि मेरे चैनल का नाम ही है long term shares. हम देखते हैं कि तीन साल, पाँच साल, दस साल, पंद्रह साल, बीस साल में अच्छी कंपनी के स्टॉक्स लीजिए और अच्छा कमाइए।
तो Suzlon Energy में मैं बिल्कुल भी आपको सलाह नहीं दूंगा, बाकी आप की मर्ज़ी है और पैसा आपका है, लेकिन कोई भी स्टॉक लेने से पहले आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र ज़रूर मशवरा कर लें। ये मेरी तरफ से एक डिस्क्लेमर है। और दोस्तों, मुझे लगता है कि आपको ये ज़रूर video पसंद आया होगा। Thanks for watching.